दोस्तों, क्या आप अपने मोबाइल में Dream 11 एप्लीकेशन यूज करते हैं? अगर आप यूज करते हैं तो आपने अपने Dream 11 पर क्रिकेट के अंदर टीम बनाया होगा, या फिर आपने फुटबॉल के अंदर या कबड्डी के अंदर या किसी अदर गेम के अंदर आपने टीम बनाया होगा और यहाँ पर आपने कुछ पैसे विन किए होंगे, यानी कि पैसे जीते होंगे। तो जीते हुए पैसे को अपने बैंक अकाउंट में कैसे भेजेंगे, बैंक अकाउंट में भेजने का तरीका क्या है, बैंक कैसे जोड़ना है, उसके बाद कितना समय लगता है और कितना पैसा आपके बैंक में आएगा और कितना उसमें से जीएसटी कट जाएगा, तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर पता चल जाएगी। तो बस वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले आप अपने मोबाइल में Dream 11 एप्लीकेशन ओपन करिएगा, अपनी आईडी को आप यहां पर लॉगिन कर लीजिएगा। यहां पर मैंने कुछ क्रिकेट के अंदर टीम बनाई थी जिसके अंदर हमें कुछ पैसे विन हुए हैं और उसी पैसे को हम निकालना चाहते हैं अपने बैंक में। तो सबसे पहले आप अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करिएगा, ये रहा आपका प्रोफाइल। उसके बाद यहाँ पर मिलेगा माई बैलेंस और आप इस पर माई बैलेंस पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपका बैलेंस दिखाई देगा और यहाँ पर दिखाई देगा विनिंग अमाउंट। एक बात को याद रखना है कि जो आपका अमाउंट यहाँ पर दिखाई देगा वो आपका विड्रॉल नहीं होगा और जो विनिंग के अंदर दिखाई देगा वो आपका विड्रॉल हो जाएगा। चाहे आप कोई भी पैसा ऐड करते हैं तो वो यहाँ पर दिखाई देता है, तो वो आपका विड्रॉल नहीं होगा, उसे आपको यूज करना होगा, खेलना होगा और जब आप जीतेंगे तो वो पैसा यहाँ पर आएगा और यहाँ से विड्रॉल होगा। विड्रॉल करने के लिए बहुत ही आसान है, बस आपको विड्रॉल इंस्टेंटली पर क्लिक करना है। लेकिन उससे पहले आपको यहाँ पर बैंक अकाउंट को ऐड करना होता है। तो बैंक अकाउंट को ऐड करने के लिए जब आप नीचे की तरफ देखेंगे तो एक ऑप्शन मिलता है माई केवाईसी डिटेल्स का और आप इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन मिल जाते हैं। सबसे पहले मिलता है आपको मोबाइल नंबर का, तो यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर वेरीफाई करेंगे। वेरीफाई का मतलब जब आप यहाँ पर अकाउंट बनाते हैं तो मोबाइल पर एक ओटीपी आता है, जब वो डालते हैं तो आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई हो जाता है। उसके बाद अपने ईमेल आईडी को वेरीफाई करना होता है, तो ईमेल पर एक ओटीपी आएगा, वो यहाँ पर डाल देंगे। उसके बाद आप उसके बाद यहाँ पर अपना पैन कार्ड आपको लिंक करना होता है। पैन कार्ड का आपको यहाँ पर डिटेल्स इंटर करना है, जैसे कि आपका नाम क्या है, पैन कार्ड नंबर क्या है और आपका फ़ोटो क्या है और पैन कार्ड का फ़ोटो यहाँ पर अपलोड कर दीजिएगा। उसके बाद बैंक के डिटेल्स को यहाँ पर आप इंटर कर दीजिएगा। अब एक बात आपके मन में आ रहा होगा कि यार हमारा पैन कार्ड नहीं बना है तो हम फिर क्या करेंगे, तो आप यहाँ पर अपने फैमिली मेम्बर का किसी भी किसी का भी आप पैन कार्ड यूज कर सकते हैं, लेकिन जिसका पैन कार्ड होगा उसी का बैंक अकाउंट यहाँ पर ऐड करना होगा। तो इस तरीके से आपका बैंक यहाँ पर लिंक हो जाएगा। अब यहाँ से आ जाइएगा बैक, यहाँ पर दिखाई देगा विड्रॉ इंस्टेंटली और आपको इस पर क्लिक करना है।
जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा नो टैक्स यहाँ पर एप्लीकेबल ऑन विड्रॉल अप टू। यहाँ पर बताया जा रहा है कि अगर आप विड्रॉल करते हैं तो आपको इतना रुपए विड्रॉल करना है और इसमें कोई भी टैक्स आपको नहीं देना होगा। अगर आप यहाँ पर जितना अमाउंट है उतना अमाउंट आप डालेंगे, जैसे कि हमारा है आठ सौ पाँच रुपये, तो इसमें आपको टैक्स कितना देना होगा तो वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा कि आप जब इतना करेंगे तो आफ्टर गवर्नमेंट टैक्स हटाकर आपके बैंक में इतना रुपए आ जाएगा। जैसे कि आठ सौ पाँच रुपये हम विड्रॉल करेंगे तो हमारे बैंक अकाउंट में आएगा छः सौ अड़तालीस दशमलव चौंसठ पैसे और बाकी जो होगा वो गवर्नमेंट के टैक्स में चला जाएगा। तो इस तरीके से आपका यहाँ पर टैक्स लगता है, सारा कुछ दिखा दिया जाता है कि आप कितना पैसा बिना टैक्स के विड्रॉल कर सकते हैं और कितना पैसा आप विड्रॉल करेंगे तो उसमें फिर टैक्स लगेगा। यहाँ पर आपका बैंक रहेगा तो हम यहाँ पर क्या करते हैं कि इतना ही अमाउंट विड्रॉल कर लेते हैं, क्यों हम टैक्स दें। तो उसके बाद यहाँ पर दिखाई देगा no government tax on the withdrawal, इसमें कोई भी टैक्स नहीं है। उसके बाद विड्रॉल, जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद यहाँ पर मिलेगा कन्फर्म और आपको फिर कन्फर्म बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप कन्फर्म बटन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर बताया जाएगा कि आपका जो अमाउंट है वो successful will be credit to your verify bank account within five minute. यहाँ पर आपको पाँच मिनट का समय लगेगा और आपका जो पैसा होगा वो बैंक अकाउंट में आ जाएगा। तो चलो हम यहाँ पर पाँच मिनट का इंतज़ार कर लेते हैं। तो हमारे पास आ चुका है, जैसा कि आप देख सकते हैं ये मैसेज आया हुआ है दो सौ अड़तीस रुपये का। और यहाँ से आ जाते हैं बैक। बैक आने के बाद अपने ईमेल पर भी दिखा देते हैं क्योंकि इसमें वो वाला मोबाइल नंबर नहीं लगा हुआ है। तो यहाँ से अपना हम ईमेल टू डाल देते हैं जिस ईमेल आईडी से मैंने विड्रॉल किया है। तो ये रहा और अभी इसके अंदर दिख रहा हैगा, आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर देख लीजिए your withdrawal is now is wait, यहाँ पर दिख रहा होगा योर विड्रॉवल रिक्वेस्ट दो सौ अड़तीस रुपये, पाँच मिनट का समय लगेगा और आपका पैसा आ जाएगा। तो हमारा पैसा हमारे बैंक में आ गया, तो आपको इन शॉर्ट में हम दे देंगे। तो मैं आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे, जान गए होंगे कि आखिरकार Dream 11 से जीते हुए पैसे को बैंक में विड्रॉल कैसे करें। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं। वीडियो पूरा देखने के लिए हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद।